हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आज से हम ई लर्निंग प्रोग्राम चालू करते हैं। इसमें आपको सोशल साइंस यानी कि सामाजिक ज्ञान में पहला चैप्टर पढ़ाया जाएगा, जिसका नाम है हमारी पृथ्वी। हमारी पृथ्वी कैसे बनी, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, हिमालय कैसे बना, महाद्वीप कैसे बने, ये सब आपको समझाया जाएगा। सबसे पहले आपको इस चैप्टर को समझाने के लिए, आसान बनाने के लिए, इंटरेक्टिव बनाने के लिए आपको वीडियोस दिखाई जाएगी। इस वीडियो के द्वारा आप चैप्टर को समझेंगे। उसके बाद कुछ पिक्चर्स, फ़ोटो आपको दिखाई जाएगी। उस फ़ोटो को देखकर आप समझेंगे कि आपको वीडियो में क्या-क्या दिखाया गया था, क्या-क्या समझाया गया था। उसके बाद आपको एमसीक्यू दिए जाएंगे, छोटे-छोटे शॉर्ट आंसर वो आपको दिए जाएंगे, आप उनको करेंगे। फिर उसके बाद आपको उसकी आंसर की दी जाएगी। उस आंसर की से आप चेक करेंगे अपनी नॉलेज कि कितना आपने सीखा, समझा, कितने उत्तर आप सही कर पाए। धन्यवाद।
बच्चों, क्या आप मेरे बारे में जानते हो? मैं समझती हूँ कि आप मेरे बारे में जानने के लिए बड़े उत्सुक हो। आओ मैं अपनी कहानी सुनाती हूँ। लगभग चार दशमलव छः अरब वर्ष पहले मैं गर्म गैस के घूमते हुए गोले की तरह थी। धीरे धीरे ठंडा होकर पिघले हुए भूमंडल में मैं सिकुड़ गई। फिर और ठंडा होने पर जमकर मैंने कठोर रूप लिया। अब मेरे ऊपर एक परत जम गई जिस पर महाद्वीप और महासागर बने। बच्चों, 25 करोड़ वर्ष पहले सारे महाद्वीप एक साथ जुड़े हुए मेरा ही भाग थे। वैज्ञानिकों ने इस विशाल क्षेत्र को पेंजेया नाम दिया था। भूमंडल के चारों ओर जो बड़ा महासागर था उसे पैंथालासा नाम दिया गया था।
हम्म, मज़ा आया वीडियो देखकर। ई लर्निंग से कितना कुछ सीख लिए। आओ अब कुछ लिखकर याद करें। प्यारे बच्चों, अभी तक जो आपने पढ़ा, अब उन्हीं से संबंधित कुछ लघु प्रश्न दिए जा रहे हैं, उन्हें स्वयं करने की कोशिश कीजिए।
नमस्कार बच्चों, पिछले वीडियो में हमने जाना था कि कैसे पेंजेया और पैंथालासा बने थे। अब मैं तुम्हें एक और रोचक बात बताती हूँ। लगभग 18 करोड़ वर्ष पहले पेंजेया के टुकड़े होने शुरू हुए। भारत का भूभाग जो अफ्रीका, अंटार्कटिका और ऑस्ट्रेलिया के बीच धंसा हुआ था, लगभग 10 करोड़ साल पहले एशिया की ओर बढ़ने लगा और बढ़ते बढ़ते एशिया महाद्वीप से टकराया। इस टकराव से दोनों के बीच की धरती ऊपर उठने लगी। इस तरह मेरा कुछ हिस्सा हिमालय पर्वत बन गया। इसी समय एक और हलचल हो रही थी। दक्षिण अमेरिका अफ्रीका से दूर पश्चिम की ओर बढ़ रहा था, जबकि ऑस्ट्रेलिया अंटार्कटिका से दूर उत्तर की ओर बढ़ रहा था। इस हलचल के कारण उत्तरी अमेरिका और यूरेशिया के बीच में दरार पड़ गई, जिसके कारण ये महाद्वीप अलग-अलग हो गए और विशाल अटलांटिक महासागर बना।
हेलो बच्चों, अब आपको चैप्टर वन हमारी दुनिया पढ़ने के लिए दिया जा रहा है, जिसे समझकर पढ़िए कि आपने क्या-क्या सीखा। तत्पश्चात आखिर में दिए गए अभ्यास कार्य को अपनी कॉपी में करें और विद्यालय खुलने पर अपने टीचर्स को दिखाना ना भूलें एवं अगले पाठ के आने तक इस चैप्टर को अच्छे से याद कर लें। और सबसे ज़रूरी बात, लगातार हाथ धोते रहिए और घर से बाहर ना निकले। किस लिए? कोरोना से बचने के लिए। Okay, bye bye.